नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। बिहार सरकार का भूमि सुधार और राजस्व विभाग लगातार जमीनी विवाद के निपटारे को लेकर प्रयासरत है। आपको बता दें कि इस बीच बिहार सरकार ने समाधान की अल्पकालीन और दीर्घकालीन रणनीति अपनाते हुए प्रत्येक छोटे से बड़े जमीनी विवाद को दस भागों में बांटकर एक नई सूची बनाने का दिशा निर्देश जारी किया है। इसको लेकर लगातार प्रत्येक शनिवार को अंचल स्तर पर सी ई ओ और थानेदार की बैठक जारी है। इस बीच सबसे बड़ी खबर यह है कि बिहार सरकार प्रत्येक छोटे से बड़े जमीनी विवाद को एक यूनिक कोड प्रदान करेगी, जिसकी मॉनिटरिंग और ट्रैकिंग भी सरकार द्वारा की जाएगी। क्या है पूरी खबर, आइए बताते हैं आपको विस्तार से। सूबे में जमीन विवाद के मामलों को दस भागों में बांट सूची बनाई जाएगी। गृह विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग और बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन की संयुक्त बैठक में निर्णय लिया गया है कि भूमि विवाद मामलों की सूची बनाई जाए। मामलों की गंभीरता को देखते हुए यूनिक कोड दी जाए, जिसमें जमीन विवाद स्थल, उनकी संवेदनशीलता की स्थिति और विवाद का पूरा इतिहास रहे। उन जमीन विवाद मामलों के मॉनिटरिंग के लिए गृह विभाग सॉफ्टवेयर बनाएगा और उसका संचालन भी करेगा। थाना और अंचल स्तर के जमीन विवाद मामलों की विधि व्यवस्था और जान माल के संभावित नुकसान की संवेदनशीलता को देखते हुए प्राथमिकता बनाई जाए। थाना प्रभारी और सी ई ओ अपने ऊपर के पदाधिकारी, एस डी पी ओ और एस डी ओ को ऐसे मामलों से अवगत कराएंगे। वहीं एस डी पी ओ और एस डी ओ पूरे मामले की समीक्षा कर एस पी और डी एम को बताएंगे। गृह विभाग द्वारा बनाए गए सॉफ्टवेयर के माध्यम से आयुक्त और आई जी सभी स्तर पर जमीन विवाद मामलों की मॉनिटरिंग, ट्रैकिंग और समीक्षा करेंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग भी समीक्षा कर अपनी रिपोर्ट गृह विभाग को देगा। मामलों के अनुसार समाधान की अल्पकालीन और दीर्घकालीन रणनीति बनेगी। जरूरत पड़ने पे सी आर पी सी और I P C की विभिन्न धाराओं के तहत कार्रवाई भी की जाएगी। न्यायालय स्तर पर आदेशों का अनुपालन अंचल और थाना स्तर पर ही सुलझाने की पूरी कोशिश होगी। अभी थाना और अंचल स्तर से लेकर एस पी और डी एम स्तर के विवादों को लेकर बैठक होती है और उनकी कार्यवाही बिहार सुधार मिशन में अपलोड होते हैं। वहीं राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के स्तर से मामले को सुलझाने की कार्रवाई होती है। इसको लेकर सभी चौकीदार अपने इलाके से संबंधित भूमि विवादों की जानकारी प्रत्येक शनिवार को अंचल अधिकारी को उपलब्ध कराते हैं। राज्य में जमीन से जुड़े विवादों को हमेशा के लिए खत्म करने के लिए सरकार ने हाईटेक प्रणाली विकसित कर ली है। राज्य में लाखों लोगों के बीच भूमि विवाद है। जमीन से जुड़े छोटे बड़े प्रत्येक विवाद से जुड़े यूनिक कोड देने जा रही है। इस कोड के जरिए अंचल थाना में बैठे अफसर से लेकर मुख्य सचिव तक यह जान जाएंगे कि विवाद किन गांव में किन लोगों के बीच है, अब तक क्या घटित हो चुका है, प्रशासन ने अब तक क्या क्या कार्रवाई की है। इसके आगे की कार्रवाई करने में सहूलियत होगी। स्थानीय अधिकारी आला अधिकारियों को गुमराह नहीं कर पाएंगे। भूमि विवाद मामलों को ग्यारह श्रेणियों में बांटकर इनका निष्पादन करने के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, गृह विभाग तथा बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन ने संयुक्त बैठक कर नई व्यवस्था लागू करने का निर्णय लिया है। भूमि विवादों के कारगर निपटाने के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव विवेक कुमार सिंह की अध्यक्षता में गृह विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग तथा बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन की संयुक्त बैठक की गई थी। इसमें बिहार में भूमि विवादों को लेकर थाना से लेकर मुख्य मुख्यालय स्तर पर बैठक कार्रवाई करने के निर्देश दिए गए हैं। तीनों विभागों के अधिकारियों ने भूमि विवाद से जुड़े सभी पहलुओं पर विचार कर एक प्रभावी व्यवस्था लागू करने का निर्णय लिया है। राज्य के सभी भूमि विवाद की सूची तैयार कर उनको विशेष कूट संख्या यानी कि यूनिक कोड दिया जाएगा। इससे उनके स्थल, प्रकृति, शनि, संवेदनशीलता, पूर्व का इतिहास आदि ब्यौरा होगा। इनकी मॉनिटरिंग के लिए गृह विभाग एक सॉफ्टवेयर विकसित करेगा। सरकार ने भूमि विवादों की श्रेणी बनाई है जो कि इस प्रकार है। सरकारी भूमि पर कब्जे का विवाद, सरकारी भूमि का अतिक्रमण, बंदोबस्त भूमि से बेदखली का मामला, उच्चतम उच्च न्यायालय में विचाराधीन मामले वाली भूमि को लेकर विवाद एवं कोर्ट के आदेश अनुपालन के समय उत्पन्न विवाद, राजस्व न्यायालय में विचाराधीन मामलों वाली भूमि को लेकर विवाद एवं रेवेन्यू कोर्ट के आदेश अनुपालन के समय उत्पन्न विवाद, सिविल न्यायालय में लंबित मामलों की सन्निहित भूमि को लेकर विवाद एवं न्यायालय के आदेश अनुपालन के साथ उत्पन्न विवाद, भूमि की मापी सीमाकरण के समय उत्पन्न भूमि विवाद यानी रैयती एवं सरकार दोनों भूमि के मामले में, लोक शिकायत निवारण प्राधिकरण के द्वारा पारित आदेश का अनुपालन में उत्पन्न विवाद, निजी रास्ता का विवाद, पारिवारिक भूमि बंटवारा से उत्पन्न विवाद। इसके बाद बचे हुए भूमि विवादों को ग्यारहवीं यानी कि अन्य श्रेणी में रखा गया है। आपको बता दें कि सरकार द्वारा जो प्रत्येक छोटे से बड़े भूमि विवादों को यूनिक कोड दिया जाएगा, उसके जरिए मॉनिटरिंग और ट्रैकिंग हो सकेगी, जिससे थानेदारों और मुख्य सचिव तक को यह पता चलेगा कि विवाद गांव में किन किन लोगों के बीच है और अभी तक क्या क्या घटित हो चुका है, प्रशासन ने इस पर अभी तक क्या कार्रवाई की है। तो अब ये सब कुछ एक यूनिक कोड के जरिए मुख्यालय जान पाएगा। तो अभी के लिए बस इतना ही। अन्य कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहे News4Nation में। नमस्कार।